कि अगे वेल्कम बैक गाइस तो अभी तक हम लोग ने जो सीखा उसमें हम दोग ये लगा रहे थे जिनका by default जो टाइप होता है वो होता है टेक्स्ट ठीक है तो by default इनका टाइप होता है टेक्स्ट और इस लेक्शर के अंदर हम लोग एक और टाइप को चेक करेंगे एक इंका कि आदे कैसे इस्टेक्स कैसे जोते हैं थीक तो जिससे आप लोग म devoted में आप लोगों ने देखा होगा या मेल्यडिबलटाइस को सिले ACC करने के लिए यह चैप उस्टेक्स यूज़ किये जाता हैं को अभी मैं यहां ब्र आजिए इसको खतम कर देता हूँ और एक input type check box जो है वो लगवा देता हूँ और उसकी data को access करने के लिए मिज़े इसको कोई ना कोई नाम देना पड़ेगा तो इसको नाम दे देता हूँ trams और इसको id भी दे देता हूँ trams ठीक है अब id का क्या usage है वो मैं थोड़ी देर के बाद मैं आप लोगों को explain करता हूँ और इसको मैं जरा reload करता हूँ तो आप लोगों को सरफ और सरफ एक tick mark नजर आएगा और अगर मैं यहां पर BR का एक take लगा दूँ और इसको reload करो यह देखें tick mark का इस पर और जैसे ही मैंने farm को reload किया है तो यहां पर इस box के उपर कोई tick नहीं है अगर मैं इस पर tick करता हूँ और search के उपर click करता हूँ तो आप लोगों को एक array नजर आएगा जिसके अंदर नजर आएगा trams जो के मैंने इसका नाम दिया है और इसकी जो value आ रही है वो आ रही है on पर अगर मैं दुबारा से इसको बिना tick किये search के उपर click करूँ तो आप लोगों को एक empty array नजर आएगा वच मेंज कोई भी data transfer नहीं हुई server तक after this method was called जो के है post चीक है अच्छा अब मैं चाहता हूँ कि करें तो उसके लिए मैं क्या करूँगा मैं यहाँ पर लिखवा देता हूँ लच्छे के I agree with trams उसको मैं reload कर देता हूँ तो अब आप लोगों को डजर आ रहा है I agree with the trams पर अगर मैं I agree with the trams पे click करूँ तो यह जो box है वो check नहीं हो रहा है तो मुझे जो check करने के लिए यहाँ पर इसको click करना लाज़म पढ़ रहा है ठीक है तो यह चीज़ को avoid करने के लिए हम लोग क्या करते हैं हम लोग एक label का tag यूज़ करते हैं और उसके अंदर हम लोग लिखवा देते हैं I agree with the trams और यहाँ पर इसको reload कर देते हैं लेकिन अभी भी यह काम नहीं करेगा इस text के उपर click करने से मैं इसको check नहीं कर पा रहा हूँ तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा for के अंदर value देनी पड़ेगी वो ही जो मैंने ID के अंदर दी है तो मैं यह वाली जो value है वो यहाँ पर आके paste कर देता हूँ और इसको save कर देता हूँ और अब इसको reload करते हैं और अब अगर मैं इस पर click करूँ तो देखें मैं यहाँ पर click करने से इसको check और uncheck कर पा रहा हूँ ठीक अच्छा अगर मैं चाहता हूँ कि एक नई property देता हूँ check भी कि तो इसको save कर देते हैं अब मैं जैसे reload करूँगा तो by default यह जो check box है वो check रहेगा fine enough और अब अगर मैं इसको send करूँ तो आप लोगों को नजर आएगा on पर इसकी value को क्या मैं customize कर सकता हूँ तो जवाब है yes इसकी value को हम लोग customize कर सकते हैं value को customize करने के लिए हम लोग क्या करते हैं एक और इसके अंदर field या attribute डाल देते हैं value का और वो value के अंदर हम लोग कुछ भी लच्चे past करवा देते हैं और इसकी value देते हैं agreed तो जैसी बन्दा कोई tick करेगा इसके उपर तो जो form के अंदर value जाएगी वो जाएगी agreed की तो मैं यहां पर इसके अंदर click करता हूँ और search करता हूँ तो आप देखेंगे एक array है जिसके अंदर trums का जो associative array है और trum की जो field है की है उसके अंदर या index है उसके अंदर value है agreed okay अब on या off नहीं आ रही है fine enough ठीक है off करने थे कोई भी डेटा नहीं जाती है बज़र okay अब जिराना एक मैं और चीज कर देता हूँ कि यहां पर एक अच्छे label कर देता हूँ और यहां पर एक question पूछ लेता हूँ और वो question होगा कि dot fruit do you like ठीक है और मैं उसके कुछ ना कुछ इसको input fields देता हूँ यानि के options देता हूँ और input field होगी check box उसमें नाम इसका लिख दें अच्छे id दे दें इसका fruit और उसका नाम दे दें fruit1 और उसकी जो value है वो आप लगा दें अच्छे mango और साथी साथ मैं इसको copy कर रहा हूँ और copy करने के बाद मैं इसको दुबारा से past कर रहा हूँ और इसी तरह से तीसरी बार भी past कर रहा हूँ और इसको दे देता हूँ fruit2 इसको दे देता हूँ fruit3 का नाम और यहां पर लिखता हूँ banana और यहां पर लिख देते हैं orange ओके तो तीन fields हमारी बन गई और इसको मैं फतम कर देता हूँ और यहां पर label लगाने की वैसे जरूरत नहीं है label in input fields के साथ लगाँगा तो फिलहाल तो इनको मैं पी टेक के अंदर in close कर वा देता हूँ और यह मैंने लगा रहा है पी टेक और ctrl v और इसको save कर दें इसको minimize कर देता हूँ इसको reload करते हैं तो यह हमारे पास currently नजर आ रहा है लेकिन यह tick box किसको represent कर रहा है वह मुझे पता नहीं चल रहा तो इसके लिए मैं क्या कर देता हूँ इसके लिए मैं label लगा देता हूँ और label लगा के इसकी भी ID 1 कर दें sorry इसकी भी ID 1 कर दें इसकी 2 कर दें और इसकी 3 कर दें और label फूट 1 कर दें और यहां पर लिखते हैं मिंगो और इस label को जरा उठा के input field के बाद रखवा दें save करें, reload करें अब यहां पर मिंगो आ गया इसके बाद एक प्रिक कर दें और यही copy करें इसको यहां पर आके paste कर दें और मिंगो के बाद हमारा था बरगाना और बरगाना के बाद यह होगा हमारा fruit 2 और यह होगा हमारा fruit 3 और यह होगा orange बरगा इसलिए और इसको save कर दें इसको reload करें तो mango banana या orange अब इसमें से अगर मैं इस पर click करता हूँ और इस पर click करता हूँ और search करता हूँ तो आप लोगों को नजर आएगा fruit 1 के अंदर mango fruit 3 के अंदर orange जाने के मैंने दो चीजें जो हैं वो select की हैं एक fruit 1 और एक fruit 3 fruit 2 मैंने चेक नहीं किया तो इस तरह से इनकी जो values हैं वो access कर सकते हो और दूसरा तरीका यह है कि आप जो यह fruit है उसको आप लोग एक table बना लो इस तरह से fruit को आप एक table बना लो और यहां पर भी for fruit कर दें उससे यहां पर ठीक है और इसको save कर दें और इसको करें अब जरा reload और अब अगर मैं इन में से किसी दो क्लिक करता हूं और search करूंगा तो आप लोगों को एक fruit एरे नजर आएगा मतलब एक associative एरे हैं जिसमें जो key है वो या index है वो fruit है और उसके अंदर जो है वो एक और एरे हैं मतलब यह fruit उस एरे को represent कर रहा है जिसके zero index के उपर mango है और one index के उपर बनाना है तो इसी तरह से आप लोग अगर इसको यूँ चेक करके और search करना चाहों तो अब आपको नजर आएगा कि zero के उपर mango and one के उपर आप orange रहना के बनाना है तो दोनों तरीके अवालेबल हैं आप चाहे तो कोई सा भी उस कर सकते हैं ठीक है और check box में एक और खास चीज़ देगें यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ नजर आ रहे हैं choose your monsters और यह choose your monsters कहां से आएं यह actually यह legend से आएं तो मैं इसको copy कर लेता हूँ और इस पूरे को न मैं enclose करवा देता हूँ field set में तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ field set ठीक है और यहाँ पर legend लिखवा देता हूँ यह वाली चीज़ what fruit do you like legend के अंदर आ जाएगा what fruit do you like और इस field set के अंदर यह जो पीट का tag है इसको मैं अटा देता हूँ और यह पूरा का पूरा जो code है वो इस field set के अंदर पैस्ट करवा देता हूँ save it and now farm को reload करें तो एक बहुत ही खुबसूरा सा box आप लोगों को नजर आएगा जिसमें उपर लिखा हुआ है what fruit do you like और उसमें फिर mango banana या orange को आप select कर सकते हो लट से मैं banana को select करता हूँ तो एरे में आगया fruit a10 index is banana तो यह था अपना कुछ checkboxes के बारे में अगले lecture में हम लोग बढ़ेंगे radio के बारे में और radio को बढ़ना सीखेंगे और उसकी data को निखालना सीखेंगे